हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम बनाने जा रहे हैं शकरकंद की चाट। जब बहुत ज़ोरों की भूख लगी हो और कुछ हेल्दी खाने का मन करे तो शकरकंद की चाट एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ये चटपटी तो होती ही है और बहुत ही कम चीज़ों से बहुत ही आसानी से बन जाती है। तो चलिए देखते हैं इसे बनाने के लिए हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत होती है। सबसे पहले हम शकरकंद को उबाल कर छील लेंगे। धनिया की चटनी लेंगे, अनार के दाने, काला नमक, चाट मसाला, लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा नींबू। सबसे पहले हम एक शकरकंद लेंगे और इसके पतले पतले स्लाइस करेंगे। ठीक इसी तरह हम सारे शकरकंद के स्लाइस कर लेंगे। इसके बाद हम एक प्लेट में थोड़े से शकरकंद लेंगे। इसके ऊपर हम दो तीन चम्मच हरी धनिया की चटनी डालेंगे। इस चटनी में हरी मिर्च, नमक और नींबू पहले से ही डाला गया है, इसलिए आगे नमक और मिर्च हम इसको ध्यान में रखकर ही डालेंगे। इसके बाद थोड़ा सा काला नमक डालेंगे। फिर इसके ऊपर चाट मसाला डालेंगे। अगर आपके पास चाट मसाला नहीं हो तो आप जलजीरा पाउडर का भी यूज कर सकते हैं। इसके बाद हम लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसे छोड़ सकते हैं। इसके बाद हम नींबू का रस डालेंगे और सबसे लास्ट में अनार के दाने डालेंगे। आप देख सकते हैं कि इससे ये दिखने में कितना खूबसूरत लग रहा है। बस हमारी शकरकंद की चाट बनकर तैयार है। ये रेसिपी बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ही पसंद आएगी। आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.